नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, यदि दोस्तों आपने गुड़हल के पौधे लगाए हुए हैं और उन पर फूल बहुत कम आ रहे हैं या फूल आ भी रहे हैं तो छोटे फूल आ रहे हैं, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे ऑर्गेनिक fertilizer के बारे में बताऊंगा जिससे आप अपने गुड़हल के पौधे पर सिर्फ पाँच रुपये में बहुत ज़्यादा फूल प्राप्त कर सकते हैं और बड़े फूल भी। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारे दो गुड़हल के पौधे हैं और दोनों पर बहुत कलियां बनी हुई हैं और कुछ फूल खिले हुए हैं। अगर आप इसी तरह अपने पौधे को हरा भरा रखना चाहते हैं और ज़्यादा फूल प्राप्त करना चाहते हैं तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे कि आपको बेहतर जानकारी प्रदान हो सके। और दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल हमसे जुड़ने के लिए सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को हमसे जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक बार लाइक और एक बार ज़रूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों अब हम जानेंगे इसकी पूरी केयर टिप्स के बारे में। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूंगा, यदि पौधा ग्रोथ नहीं कर रहा है, पौधा आपका पीला पड़ता जा रहा है, पौधे की पत्तियां जितनी भी पीली होकर वो गिर रही हैं, तो सबसे पहले तो आपको एक काम करना है, पौधे में आपको पानी कम देना है और पौधे की आपको एक बार गुड़ाई करनी है। अगर दोस्तों आप अपने गुड़हल के पौधे में ज़्यादा पानी देंगे तो पौधे की जो पत्तियां हैं वो पीली होकर गिरने लगेंगी। तो आपको ध्यान रखना है कि पौधे में आप ज़रूरत अनुसार ही पानी दें, जितना पौधे को ज़रूरत है। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आपके पौधे की एक भी पत्ती पीली नहीं होगी। इसके अलावा जिन पौधों पर फूल कम आते हैं या फूल आ भी जाते हैं तो वो छोटे फूल आते हैं, तो ऐसा क्यों होता है दोस्तों? ये बात हम सभी जानते हैं कि पौधों के लिए धूप ही सब कुछ है। पौधों को अगर बराबर धूप मिलती रहे तो पौधे अपना विकास अच्छी तरह से करते रहते हैं और पौधों पर ज़्यादा फूल आने लगते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम गुड़हल के पौधे की एक इंच से दो इंच गहरी गुड़ाई कर लेते हैं। गुड़ाई गुड़हल के पौधे की हम नॉर्मल करेंगे, कोई ज़्यादा गहरी गुड़ाई नहीं करेंगे। और गुड़ाई करते समय दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जिस भी चीज़ से हम पौधे की गुड़ाई करें तो वो टूल गलती से भी पौधे तक ना जाए। तो मैंने एक पौधे की गुड़ाई करके अच्छी तरीके से तैयार कर दिया है। अब जो हमारा दूसरा पौधा है उसकी भी हम इसी तरह से गुड़ाई कर लेंगे। और दोस्तों इस काम को हम हर पंद्रह दिन में एक बार गुड़हल के पौधे में हम इसको करेंगे, जिससे कि हमारा पौधा हमें समय पर फूल देता रहे। तो देखिए दोस्तों, मैंने इस पौधे की भी गुड़ाई करके पौधा तैयार कर दिया है। अब दोस्तों हम जान लेते हैं उस ऑर्गेनिक fertilizer के बारे में।
दोस्तों, मैंने fertilizer बनाने के लिए यहाँ पर 400 ग्राम पानी लिया हुआ है। अब इस 400 ग्राम पानी में दोस्तों मैं Mustard केक fertilizer बना के तैयार करूँगा। दोस्तों, बरसात का मौसम आ चुका है तो पौधों के लिए Mustard केक fertilizer सबसे बेहतर है। तो Mustard केक fertilizer तैयार करने के लिए दोस्तों हमें सरसों खली की ज़रूरत है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर सरसों खली ली हुई है। सरसों खली लोकल एरिए में आसानी से मिल जाती है, जहाँ पर गाय भैंसों के तबेले होते हैं वहाँ पर भी ये मिल जाती है। तो दोस्तों हमने 400 ग्राम fertilizer के लिए 50 ग्राम सरसों खली ली है। अब इस सरसों खली को दोस्तों हम डाल देंगे पानी में और इसे लगभग 24 घंटे के लिए हम ऐसे ही भिगो के रखेंगे, जिससे कि हमारा ये fertilizer बन के तैयार हो जाए दोस्तों, और उस fertilizer को हम अपने गुड़हल के पौधे में यूज कर सकें। तो चलिए जल्दी से हम इसको डाल देंगे और fertilizer बना के तैयार करते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने ये डाल के तैयार कर दिया है। एक बार इसे मैं अच्छी तरीके से घोल दूंगा जिससे कि ये जल्दी से घुल जाए। अब इसे मैं रख देता हूँ 24 घंटे के लिए। अब 24 घंटे बाद इसको हम अपने पौधे में यूज करेंगे, जब इसका fertilizer बनके तैयार हो जाएगा। ये 24 घंटे से ऊपर हो चुके हैं और दोस्तों देखिए हमारा ये Mustard केक fertilizer अब बनके पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अब इस fertilizer में दोस्तों थोड़ा सा पानी हम और मिलाएंगे, हम इसे सीधा नहीं डाल सकते। तो चलिए सबसे पहले इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं और इसे पानी डालने के बाद में इसे हम एक बार हिलाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए मैंने कुछ पानी डाल लिया है और इसे एक बार हिला करके गुड़हल के पौधे में हम इसे डाल देंगे। दोस्तों ये fertilizer हमारे गुड़हल के पौधे में बहुत तेज़ी से काम करता है, इससे ज़्यादा फूल भी आने लगते हैं। तो चलिए अब इसे हम गुड़हल के पौधे में डालेंगे। देखिए दोस्तों हमने गुड़हल के पौधे की गुड़ाई भी की थी और गुड़ाई कर देने के बाद में दोस्तों जो हमने गोबर की खाद ली है यहाँ पे, तो हमने इन दोनों पौधों के लिए 200 ग्राम गोबर की खाद ली है। तो ये गोबर की खाद मैंने दोनों पौधों में डाल दी। इसे अच्छी तरीके से मैं एक बार मिक्स कर दूंगा और उसके बाद में जो हमने Mustard केक fertilizer बनाकर तैयार किया है उस fertilizer को इन दोनों पौधों में मैं डाल दूंगा। ये जो दोस्तों मैंने Mustard केक लिया है, आप इसका यूज अपने पौधों में हर 10 दिन के बाद यूज कर सकते हैं। इसका आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा अपडेट मिलेगा। और दोस्तों ये fertilizer महंगा भी नहीं है, केवल आप इसे पाँच रुपये में तैयार कर सकते हैं। जो सरसों खली मैंने ली थी वो पाँच रुपये में बहुत आती है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको अवश्य पसंद आई होगी। दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा ज़रूर आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों मैं आपसे अगली वीडियो में फिर मिलता हूँ किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.